बोपाल के आजाद मार्केट में शंकर आईल मिल में अचानक वीशण आग लग गई आग लगने से लाखों के नुकसान की आशंका जताई जा रही है फायर ब्रिगेड ने समय रहते इस आग पर काबू कर लिया पुराने शहर के आजाद मार्केट में शॉर्ड सर्किट के कारण सोया तेल मिल में सुबह अचानक आग लग गई आजाद नगर की तीन मंजिला बिल्डिंग में नीचे सोया मिल संचालित हो रही थी वहीं उपर कुछ लोग रह रहे थे आग की सुजना मिलते ही फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची और करीब धाई घंटे में आग पर काबू पाया जा सका बता जा रहा है कि तेल की मातरा ज्यादा होने से आग भड़क गई और इससे बिल्डिंग में रहने वाले 40 से अधिक लोग फ़स गए थे वहीं आसपास के मकान को खाली करवाया गया फायर अधिकारी रामिश और निल ने बताया कि सहर के तीन फायर स्टेशनों से साथ से अधिक दमकलें और करीब पचास करमचारियों की मदद से आग पर काबू पालिया गया इस आग जनी में करीब एक करोर रुपए का नुकसान होने की आशंका जटाए जा रही है चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकड़न्डियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्डीती से कूटनीती तक दखन न्यूज आपके हद पर आप देख रहे हैं दखन न्यूज पराद से महलों तक डि एक पर टीजोगों तकार कर्णाओंग्रे जूज